Hello Friends, स्वागत थे आप सभी का RBDTube Class में तो Friends, आज मैं कोस्चन लेकर के आया हूँ ये कोस्चन Class 9 की Math की Book से Exercise 2.4 से Question No. 5 का 4th Question लेकर के आया हूँ तो इस Question को हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे by Alternative Method से मतलब एक आसान तरीके से सबसे आसान तरीके से इस Question को डिसकस करेंगे तो चलिए देखते हैं जैसे कि Question No. 5 ए फिक्टोराइज 2y3 प्लस y स्कोर माइनस 2y माइनस 1 इसको हमें फिक्टोराइज करना है आप थोड़ा ध्यान से समझिएगा है ये बहुत ही आसान ठीके अभी जैसे यहाँ पर 1,2,3,4 टर्म है मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ से मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड कर देता हूँ बीच से ठीके तो आप अगर इस ग्रूप में देखो पार्टिकुलर इस ग्रूप में देखो तो क्या कामन ले सकते हो देखो मैं आपकी जानकारी के लिए थोड़ा इसे और एक बार और लिख देता हूँ जैसे मैं यह y cube है न y cube मैं इसको write कर देता हूँ y square into y क्या मैं इसे write कर सकता हूँ हाँ बिल्कुल write कर सकता हूँ ठीके तो मैं आपे write कर देता हूँ 2y square into y plus y square minus 2y minus 1 अब अब ध्यान से देखो कि इस term में यह जो दोनों term है यहां से मैं y square को common ले सकता हूँ तो मैंने y square को common ले लिया तो यहां पर बचेगा 2y plus 1 देखो जब यहां से common होगा कुछ नहीं है तो 1 बचेगा अब अब ध्यान से देखो यहां पर कितना है 2i यहां पर कितना है 2i यहां पर कितना है 1 यहां पर कितना है 1 तो इधर से हमें कुछ common लेना नहीं है तो कुछ common नहीं लेना है इसका मतलब हमें 1 common लेना है क्योंकि जहां पर कुछ common नहीं लिया जाता वहां पर 1 common लिया जाता है Sign अगर तीसरे टर्ब में माइनस है तो आपको माइनस को common ले लेना चाहिए अब अगर आपने माइनस को common ले लिया तो 2i माइनस में था आप कैसे बचेगा आप plus 2i बचेगा 1 माइनस में था तो 1 कैसे हो जाएगा plus 1 हो जाएगा यानि bracket के अंदर का sign क्या हो जाता है बदल जाता है कब जब माइनस कॉमन ले लेते हो क्या आपको इतना समझ में आया पिर चे समझा देता हूँ देखो यहां पर 2y3 और पलस y2 है तो यहां से हमने जब y2 को और यहां से आपने यहां देखो 2Y3 और यहां पर प्लस हो जाएगा- vandaag-on-下次 देखो चीए वाला जो अब किया कि रख点 कि रखेगा यहां से जब यह निकल जायेगा तो आपके बचेगा y उसको है ठीक है अब क्या है कि यह जो आपको y स्कुल हर माइनऽ दिख रहा है ठीक है इसको आप ऐसे लिख सकते हो y square minus 1 का square क्यों 1 के बावर अब कितनी भी बढ़ा लो कितनी भी कम कर लो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है अब ये एक identity होती है a square minus b square ठीक है कौनची identity number third a square minus b square तो इसका फर्मूला होता है a plus 1 और a minus b तो यहां से अगर आप देखोगे तो a यह है y आपका और b है आपका 1 तो यानि कि हो जाएगा y plus 1 और y minus 1 यहां पर ध्यान से देखिएगा यह जो y square minus 1 लिखा है इसको हमने लिख दिया y square minus 1 square 1 के power हम कितनी भी गटा सकते हैं और 1 के power हम कितनी भी बढ़ा सकते हैं तो अब यह y square minus 1 square a square minus b square के फार्मूले में रख देंगे a square minus b square का फार्मूला होता है a plus b a minus b तो यहां पर a की value है y और b की value है 1 तो यहां पर हो जाएगा y plus 1 और y minus 1 यही term हम यहां पर रख देंगे इसके place पर तो कितना आजाएगा हमारे पास आजाएगा y plus 1 और y minus 1 तो यही हमारे factor होंगे इस polynomial के ठीक है तो यह हमारी थी trick alternative method कितने कम समय में around 2 or 3 minute में आप इस question का answer कर सकते हैं तो comment box में बताईएगा कि यह video आप लोगों कैसा लगा video अगर अच्छा लगा है तो video को like करें, channel को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी share करें मिलते हैं अगले video में तब तक लिए thank you class